तो दोस्तों आज का जो ये वीडियो है ये बाकी जितने भी हम वीडियोस बनाते हैं रेगुलर उनसे काफी अलग होने वाला है और ये अनकट होने वाला है। यहाँ पे ना कोई इंट्रो होगा ना कुछ होगा। मैं आपको बता दूं कि काफी दिन से आप देख रहे होंगे कि मेरी वीडियो का जो बैकग्राउंड है वो थोड़ा डिफरेंट आपको दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैं हवा सिंह के स्टूडियो में जाके वीडियो बना रहा हूँ जो कि बिल्कुल मेरे पास में ही है। एक्चुअली बहुत सारे लोगों ने, इवन आप लोगों ने मुझसे कमेंट में कहा कि सर स्टूडियो में थोड़ा चेंज करो, थोड़ा चेंज करो। तो भाई अभी हमने क्या किया, हमारी ये जो दीवार है ना, इस पे हमने पूरा गार्डन ही लगा लिया है। मतलब आपको लगेगा जब मैं शूट करूंगा, अभी यहाँ पे हमने कोई वीडियो शूट नहीं किया है, ये पहला वीडियो बन रहा है। जब यहाँ पे मैं बोके आपको जब मिलेगा तो आपको लगेगा भाई मैं गार्डन में शूट कर रहा हूँ। तो पूरा का पूरा गार्डन मैंने यहाँ बनवा लिया है, इसके बारे में बताऊंगा अभी। उससे पहले बहुत सारे लोग मुझसे ये भी पूछते हैं कि मैं कौन-कौन से इक्विपमेंट यूज करता हूँ शूट करने के लिए, क्योंकि मैं टेक वीडियो भी बनाता हूँ और व्लॉगिंग भी अभी मैं कर रहा हूँ। इवन मैं ब्लॉगिंग अभी सीख रहा हूं। जब मैं बहुत ज्यादा मेरी लर्निंग हो जाएगी तो मैं एक नया व्लॉग चैनल बनाऊंगा जिस पे आपको काफी सारा अच्छा अच्छा कंटेंट मिलेगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, टोटल सबसे पहले मैं बता दूं कि सात कैमरे मेरे पास अभी यहाँ पे हैं, आप देख सकते हैं सेवन कैमरा यहाँ पे रखे हुए हैं और एक कैमरा मैंने बाय किया है जो परसों मेरे पास आ जाएगा, तो टोटल आठ कैमरा मेरे पास हो जाएगा। और एक ये भी कैमरा है जिससे अभी आपको ये शूट होता हुआ दिखाई दे रहा है, मतलब जिससे वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, ये आईफोन थर्टीन प्रो मैक्स है और ये सबसे महंगा है भाई, डेढ़ लाख रुपए का, जिससे मैं इसको शूट कर रहा हूँ वीडियो को। सात कैमरे इसके अलावा बता दूं, एक कैमरा हमारा ये यहाँ पे रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये कैमरा है Canon two hundred D mark two, camera sixty thousand का है, बट यहाँ पे जो ये लेंस है ना, मेन खेल इस लेंस का है। ये लेंस सिग्मा का है और करीब सत्तर हजार रुपए का बहुत ज्यादा मशक्कत करने के बाद मुझे लेंस मिला था। अभी तो ऑनलाइन मिल जाता है बट उस वक्त नहीं मिल रहा था, तो मैंने ये मुंबई से परचेज किया था। इसके अलावा अगर लेंस की बात करें तो पहले मैं एक और कैमरा दिखाता हूं आपको। यहाँ पे आप देखिए, ये एक कैमरा है और ये है कैनन टू हंड्रेड डी। ये मेरा सबसे पहला कैमरा है जो मैंने सबसे पहला अपना डीएसएलआर बाय किया था। इसके अलावा यहाँ पे आप जाइए, यहाँ पे ये भी एक कैमरा है, ये है Insta three sixty one X two और ये भी थ्री सिक्सटी का एक लेटेस्ट मॉडल है और ये भी काफी अच्छा कैमरा है, हालांकि सस्ता नहीं है, ये भी पैंतालीस हजार का कैमरा है। एक कैमरा मैंने अभी मंगवाया है, यहाँ पे आप देखिए अभी लॉन्च हुआ है ये Insta three sixty one R S twin edition. इसका अनबॉक्सिंग आने वाला है, जल्दी आ जाएगा मेरे चैनल पे। और इंडिया में शायद मैं ही पहला बंदा हूं जो हिंदी में इसकी अनबॉक्सिंग करूंगा। अभी तक इंडिया में किसी ने इसको अनबॉक्स नहीं किया है, बिल्कुल लेटेस्ट है ये, फोर के पे भी काम करता है, थ्री सिक्सटी पे भी। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है डीजेआई पॉकेट टू। ये बहुत ही लिटिल सा कैमरा है, बहुत ही प्यारा सा है, लेकिन भाई क्या कमाल की रिकॉर्डिंग ये करता है। फोर के में आप इसे शूट कर सकते हैं, कलर्स बहुत अच्छे आते हैं, व्लॉग के लिए बहुत अच्छा है। इसके साथ ये माइक है ना, जो ये वायरलेस माइक है जो इसके साथ हम अटैच करते हैं तो ऑडियो हमारी काफी अच्छी एकदम क्लियर आती है। इसके बाद हमारा ये गोप्रो भी है हमारे पास, सेवन ब्लैक गोप्रो है और ये भी काफी अच्छा काम करता है। जब हम अंडर वाटर शॉट हमें लेने होते तो बहुत गजब का ये काम करता है। इसके बाद ये भी एक कैमरा है, ये लॉजिटेक का एक एच डी वेब कैम है, even full H D web cam है और इसको मैं लाइव में यूज करता हूँ। जब मैं लाइव करता हूँ तो इस वाले कैमरे को मैं यूज करता हूँ।
एक और हमारे पास कैमरा है, ये बड़ा आप देख सकते हैं ड्रोन कैमरा, इसकी भी अनबॉक्सिंग आने वाली है अभी चैनल पे। और ये अभी सबसे लेटेस्ट है डीजेआई का मैविक थ्री, और इसकी जो प्राइस है करीब सवा तीन लाख रुपए है इंडिया में। और इसका भी अभी हम इसको सीख रहे हैं, इसका भी जल्दी आपको जो है मिल जाएगा अनबॉक्सिंग। इसके बाद माइक की बात कर लेते हैं। तो देखिए माइक भी मेरे पास काफी है। उससे पहले बता दूं मेरे पास लेंस भी काफी है। देखिए यहाँ पे लेंस रखे हुए हैं, एक दो तीन चार, इसमें लगा हुआ है पांच, एक इसमें है छह, छह लेंस हमारे पास है। तो टोटल सात कैमरे हो गए, एक कैमरा, दो तीन चार पांच छह सात, इसको भी लगा ले तो आठ हो जाएंगे। और भाई मैं आपको बता दूं कि एक कैमरा जल्दी आने वाला है। मैंने अभी एक कैमरा कैनन का फोर के मिररलेस कैमरा और बाय किया है, परसों आ जाएगा मेरे पास, उसकी भी मैं आपको जल्दी अनबॉक्सिंग दूंगा। यहाँ पे आप गिम्बल देख लीजिए, काफी महंगा गिम्बल है, करीब सेवेंटी थाउजेंड का एक गिम्बल है। और ये जो गिम्बल है इसमें मैं हम कैमरा लगा के शूट करते हैं कभी कभी। इसके बाद यहाँ पे देखिए पीछे की तरफ आप रख सकते हैं, ये एक रख सकते हैं नहीं मतलब देख सकते हैं, रखा तो है ही ये। ये एक छोटा गिम्बल है, इससे मोबाइल वगैरह के शूट बहुत अच्छे आते हैं। इसके अलावा यहाँ पे भी गिम्बल रखे हुए हैं, ये भी एक गिम्बल है, ये टू एक्सेस गिम्बल है। और ये वाला जो मैंने दिखाया आपको ये थ्री एक्सेस गिम्बल था। लैपटॉप की जहां तक बात करूं, मेरे पास टोटल पांच लैपटॉप है, दो अभी स्टूडियो में रखे हुए हैं। ये करीब ढाई लाख का लैपटॉप है, आप देखिए आरओजी लैपटॉप है ये, और इसमें हम काफी अच्छी एडिटिंग कर सकते हैं ट्रैवलिंग वगैरह में। ये मेरा एक बिजनेस लैपटॉप है, अगर मैं ट्रैवल वगैरह में होता हूँ तो इससे मैं काम करता हूँ। इसके अलावा भी मेरे पास तीन लैपटॉप है, जैसे एक लैपटॉप है वो हमारे अकाउंटेंट साहब यूज करते हैं अकाउंट का काम देखने के लिए, दो और हमारी टीम के मेंबर है वो यूज करते हैं, बट टोटल मेरे पास पांच लैपटॉप है। एक यहाँ पे माइक की बात कर लेते हैं, आप यहाँ पे देखिए, एक तो यही माइक है, ये माइक मेरा पहला सबसे अच्छा माइक है जो मैंने खरीदा था, बारह हजार रुपए का ये माइक था और सबसे अच्छा माइक मेरा पहले यही था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं ये माइक भी काफी महंगा है, करीब थर्टी थाउजेंड का मैंने खरीदा था, डुअल वाला माइक है, यहाँ पे लगा हुआ है, यहाँ पे और यहाँ पे देखिए आप मेरे कॉलर में भी लगा हुआ है। इसकी भी अनबॉक्सिंग मैंने अभी बनाई है बट चैनल पे डाली नहीं है। इसके अलावा एक और मैंने माइक यहाँ पे खरीदा हुआ है, देखो एन टी वन ए, ये वाला माइक इंटरफेस के साथ काम करता है और ये सबसे महंगा मेरे ऑफिस का माइक है, करीब चालीस हजार रुपए का मैंने माइक लिया है विद इंटरफेस, तो ये भी काफी महंगा माइक है। एक चीज मैं और दिखाता हूं जिसमें मेरे सबसे ज्यादा पैसे लगे हुए हैं, और वो है भाई साहब हमारे पास ये चीज। ये मेरे पास काफी सारी हार्ड डिस्क है, बैकअप प्लस करके बहुत सारी हार्ड डिस्क है, यहाँ भी ये है, वहां भी लगी हुई है, और भी मैंने दराज में भी रखी हुई है। तो करीब मेरे पास एक लाख रुपए का तो सिर्फ और सिर्फ ये हार्ड डिस्क का हार्ड डिस्क ही है। कंप्यूटर की बात करें, यहाँ पे आप देख लीजिए ये पूरा का पूरा ट्रिपल मॉनिटर कंप्यूटर है मेरा, काफी बड़ा, ये भी काफी महंगा है। और यहाँ पे, यहाँ इसका देखिए ये लगा हुआ है आरजीबी वाला पूरा का पूरा सीपीयू है। इसके अलावा एक कंप्यूटर बाहर है, प्रिंटर भी है मेरे पास, क्योंकि इनवॉइस वगैरह जनरेट करने पड़ते हैं ब्रांड प्रमोशन जब आपके पास आते हैं, जब मैं ब्रांड प्रमोशन पे कोई एक्सप्लेन वीडियो बनाऊंगा तब उसके बारे में बताऊंगा। तो टोटल देखिए अगर मोटा मोटी बात करें तो 25 से 30 लाख रुपए के मेरे पास वो इक्विपमेंट है जो मैं यूज करता हूं, जिनमें ट्राईपोड भी हो जाते हैं, लाइट्स भी हैं, एसी है, मतलब बहुत महंगी आती है चीजें यार। और ये चीजें अब देखो, जैसे मैंने ये, ये देखिए, ये जो है ना स्पंज आपको दिखाई दे रहा है एकोस्टिक फॉर्म, यही करीब मेरे रूम में पच्चीस तीस हजार रुपए के लगे हुए हैं।
अब यहाँ पे एक चीज आपके दिमाग में आ रही होगी, क्या यूट्यूबर बनने के लिए 25-30 लाख के इतने सारे इक्विपमेंट खरीदने पड़ते हैं? तो मैं कहूंगा नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैंने एक मोबाइल से शुरू किया था जो आठ हजार रुपए का था, और अभी ये सारे धीरे धीरे खरीदे, एक दिन में नहीं आएंगे। मतलब आप भी खरीद लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक दिन में नहीं आते। मुझे पांच साल से ज्यादा हो गए काम करते, तो मैंने एक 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 करके खरीदे और यहाँ पे चुन चुन के मैंने यहाँ पे इकट्ठा किए। इसके बाद यहाँ पे भी कुछ बहुत सारे देखो रखे हुए हैं, बहुत सारे डिवाइसेज यहाँ पे मैंने अभी मंगाए हैं। मैं इनको अभी टेस्ट कर रहा हूँ और धीरे धीरे इनकी भी अनबॉक्सिंग आएगी। इनका मैंने अभी कोई हिसाब नहीं लगाया है, खाली मैं इन्हीं का बता रहा हूँ। मतलब 25-30 लाख के वही सेटअप है जो मैं अब यूज करता हूँ। इसके अलावा एक चीज मैं आपको बता दूं, सबसे बड़ा जो बात थी वो थी ये गार्डन। ये गार्डन जो है ना, ये मैंने स्टूडियो में सेटअप कराया है। आने वाली वीडियो आपको काफी थोड़ी अलग दिखेगी। और एक चीज मैं बता देता हूं, थोड़ी सी अपडेट, मैं एक और स्टूडियो बना रहा हूं काफी बड़ा, मतलब काफी बड़ा बना रहा हूं, करीब दो ढाई करोड़ का मेरा बजट जाने वाला है उसमें, और उसको बनने में भी एक से डेढ़ साल लगेगा। तब तक मैं इस स्टूडियो में वीडियो बनाऊंगा और आपको कुछ अलग मिले वीडियो, कुछ बैकग्राउंड अलग मिले, इसलिए मैंने यहाँ पे वॉल गार्डन लगवाया। ये आर्टिफिशियल है, इसमें कोई पानी वानी नहीं देना पड़ता है। यहाँ पे एसी चलता है तो इसकी ड्यूरेबिलिटी भी काफी है। इसमें ये रेड कलर के फूल है, ग्रीन पत्तियां हैं, और ये बहुत ही कमाल का लग रहा है यार। बस इसको दीवार पे वो लोग इंस्टॉल कर जाते हैं और यहाँ एक्चुअल जो ओरिजिनल फूल होते हैं ना, उसकी ये जो है ना वाइब देता है। इसकी कीमत की बात कर रहे हैं तो देखिए, सबसे बड़ी बात तो मैं अलवर डिस्ट्रिक्ट में रहता हूं। अब यहाँ पे इस डिस्ट्रिक्ट में पहली बात तो मुझे ढूंढना कि भाई कौन ऐसा काम करके देगा, वो मेरे लिए बड़ा ही मुश्किल चैलेंज था, क्योंकि मैंने ये कहीं पे किसी डॉक्टर के चैम्बर में कहीं देखा था, वहां से मेरे को आइडिया आया। लेकिन फाइनली मुझे यहाँ भी एक बंदा मिला जिसने पूरा इंस्टॉल करके दिया। और इसकी भी अगर प्राइस की बात करें तो भाई सोलह हजार रुपए मेरे लगे इसमें भी। हालांकि उसने बीस हजार मांगे थे, मैंने काफी ज्यादा रिक्वेस्ट करी कि भाई देखो मैं एक रिव्यूअर हूँ यार, ये है वो है, बहुत सारी मतलब बातें हुई, वो बातें तो आपको क्या ही बताऊं। तो सोलह हजार रुपए में मैंने पूरा ये लगवाया है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसा लग रहा है ये स्टूडियो। तो ये सब चीजें हैं। बाकी आप भी जो है मेहनत कीजिए, बहुत सारे टिप्स ट्रिक्स हम आपको देते रहते हैं। आप बहुत मेहनत करेंगे, बहुत काम करेंगे तो इनसे भी ज्यादा जो सेटअप है, इनसे भी ज्यादा जो कैमराज है वो आप बाय कर पाएंगे। लेकिन शुरुआत हर किसी की जैसे जीरो से होती है, तो आप भी मोबाइल से ही कर सकते हैं। आप कभी भी ऐसा मत सोचिए कि बहुत सारा इक्विपमेंट होगा तो आप अच्छा कंटेंट बना पाओगे। मोबाइल से अच्छा कंटेंट बना पाएंगे। इवन मैं आपको बता दूं, अभी भी ये वीडियो मेरे आईफोन 13 प्रो मैक्स से ही शूट हो रहा है। हालांकि महंगा मोबाइल है बट हो मोबाइल से रहा है। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही था। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे क्या क्या इक्विपमेंट में यूज करता हूं, कैसे स्टूडियो चेंज करो सर, स्टूडियो चेंज करो। तो मैंने एक अनकट वीडियो बनाया, आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक करें। इसी तरह का कंटेंट मैं यहाँ पे आपके लिए बनाता रहूंगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।